हाई फ्रेंट्स मैं हूँ आपके साथ नम्ता अक्टर अर्जुन कपूर अपनी फिल्मों के साथ साथ अपने रिलेशन्शिप को लेकर लाइम लाइट में रहते हैं आप जानते ही होंगे अर्जुन इस वक्त मलाइका अरोडा को डेट कर रही है अर्जुन मलाइका की जोड़ी हर वक्त टॉक आफ दे टाउन बनी रहती है कुछ लोग इस कपल को पसंद करते हैं तो कुछ लोग एज गाप को लेकर दोनों को ट्रोल करते हैं वो अलग बात है कि इन स्टार्स को ना ही ट्रोलर्स से फरक पड़ता है और ना ही ट्रोलिंग से इसी को लेकर हाल ही में खुद अर्जुन कपूर ने बात की अर्जुन ने एक इंटरव्यू में कहा पहला तो ये कि मुझे लगता है मीडिया वो है जो लोगों के कमेंट को ज्यादा देखता है हम इसका 90% हिस्सा भी नहीं देखते इसलिए ट्रोलिंग को इतना महत्र नहीं देते क्योंकि ये सब फेक है वही लोग मुझसे मिलने पर मेरे साथ सेलफी लेने के लिए मरे जा रही होंगे इसलिए आप उस कहानी पर विश्वास नहीं कर सकते मैं जो अपनी परसनल लाइफ में करता हूँ वो मेरा विश्यशा धिकार है जब तक मेरे काम की पहचान हो रही है तब तक बाकी सब शोर शराबा है साथी आप इस बाक से परिशान नहीं हो सकते कि किसकी उम्र क्या है इसलिए हमें बस जीना चाहिए जीने देना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए बिताते चले मलाइका ने अर्बास खान को साल 2017 में तलाग दिया था और उसके बाद से ही वो दोनों अलग हैं फिर मलाइका का नाम अरजुन कपूर से जुनना शुरू हुआ कुछ वक्त पहले ही दोनों ने इंडिरेक्टली अपने रिष्टे को ओफीशल किया है आलम ये है कि अब तो दोनों साथ में पब्लिकली स्पॉट होते हैं विकेशन्स पर जाती हैं एक दूसरे के साथ पोटो शेयर करते हैं और अपनी जिंदगी इंजॉय कर रही है ट्रोलर्स को लेकर अरजुन कपूर ने जो कहा अकसर यही बात कई सेलेप्स बोल चुके हैं जैसे अक्ट्रिस प्रियंका चोपडा भी कह चुकी है कि मुठी भर लोग गलत कमेंट्स लिखते हैं और उसी को हाइलाइट कर खबर बना दी जाती है उन्हें भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ता खैर अरजुन मलाइका से जुड़ी इस खबर पर आपका क्या कहना है कमेंट करके अपनी राय हमें जरूर